नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel पर। आप देख रहे हैं knowledge up to date channel. Mathematics के बारे में पढ़ेंगे और आज हम मिश्रित भिन्नों को सॉल्व करेंगे, यानी कि मिक्स्ड जो फ्रैक्शन होता है, फ्रैक्शन को ऐड करने वाला, उसका सॉल्यूशन देखते हैं क्या होता है।
तो साथियों आज हम सॉल्व करते हैं mixed fraction. यहाँ लिख देता हूँ mixed fraction, यानी कि इसको hindi में बोलते हैं मिश्रित भिन्न। मिश्रित भिन्न। जब मिश्रित भिन्न की बात आती है तो मिश्रित भिन्न को हम कैसे सॉल्व करते हैं देखते हैं। तो एक मैं ऐसे अंदाज से कोई भी भिन्न लिख देता हूँ इधर और फिर इसको हम सॉल्व करते हैं। तो यहाँ लिख देते हैं आठ सही तीन बटा चार प्लस थ्री सही दो बटा तीन प्लस चार सही आठ बटा दो। ये भिन्न है। तो इस भिन्न को हमें सॉल्व करना है। तो कैसे सॉल्व करेंगे हम आ, देखते हैं कि इसका रीति क्या है, सही तरीका क्या है। तो जब भी हम mathematics में सॉल्व करते हैं तो यहाँ पे एक बराबर का निशान यूँ लगा देते हैं। आप सोच रहे होंगे कि mathematics का सवाल हमारे क्या काम का है, तो ये बहुत ही काम की चीज़ है। इससे दिमाग का भी विकास होता है और कोई भी competition exams आप देते हैं तो वहाँ भी ये बात काम आती है और दैनिक रोज़मर्रा की ज़िंदगी में तो काम आएगा ही। तो पहले इन ये जो मिश्रित भिन्न है, mixed fraction है, इसको हम सिंपल फ्रैक्शन में कन्वर्ट करेंगे, यानी कि इसको सादा भिन्न बना देंगे। तो क्या करना पड़ता है, इसको और इसको गुणा करना पड़ता है। आठ और चार को गुणा करेंगे तो आठ और चार को गुणा किया थर्टी टू आया, और थर्टी टू को प्लस कर देंगे थ्री से, तो thirty through thirty two plus three मतलब thirty five, thirty five upon four हो गया। प्लस इसका भी ऐसे करेंगे, थ्री इंटू थ्री नाइन और नाइन में टू को प्लस कर देंगे तो इलेवन हो जाएगा, eleven upon three plus four और टू को गुणा करेंगे तो आठ हो गया, आठ में आठ को प्लस कर देंगे तो सिक्सटीन हो गया, सिक्सटीन प्लस टू। तो ये हमने क्या किया, एक सिंपल भिन्न बना ली। अब इसको सॉल्व करना बड़ा आसान हो जाएगा। कैसे आसान हो जाएगा देखते हैं।
अब हम इनका, जैसे मैंने एक वीडियो पहले बनाया था उसमें इनका लघुत्तम निकालने की बात कही थी, तो लघुत्तम चाहो तो आप ऐसे भी निकाल सकते हो और यहाँ लिख के भी निकाल सकते हो। मैं लिख के ही निकालता हूँ ताकि वो तरीका परफेक्ट और सरल रहता है। तो लघुत्तम निकालने के लिए जैसा कि मैंने सिखाया था, सबसे पहले छोटी से छोटी संख्या का भाग देंगे। तो यहाँ पे दो का भाग दिया हमने, चार में दो बार गया, तीन में नहीं गया, तीन को लिख दिया, और दो में एक बार गया, एक ऐसे कैसे लिख दिया। फिर दो का दिया, एक गया, तीन ऐसा कैसा लिख दिया गया, फिर तीन का दिया, एक एक एक, ठीक है। तो अब इसको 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 तीनों को आपस में गुणा कर लेंगे तो लघुत्तम आ जाएगा। तो three into two six, six into two twelve, इसका जो लघुत्तम आया वो ट्वेल्व आया। अब क्या करेंगे, इस फोर का भाग ट्वेल्व में देंगे, डिवाइड करेंगे, तो तीन बार गया, चार का भाग बारह में तीन बार गया, और तीन को पैंतीस से गुणा करेंगे, तो पैंतीस को तीन से गुणा करना भी यहाँ करते हैं अपन, एक सौ पाँच आया। तो यहाँ एक सौ पाँच को हमने लिख दिया और प्लस का निशान प्लस वापस कर दिया। अब तीन का भाग बारह में देंगे, चार बार गया, और चार को ग्यारह से गुणा करेंगे तो फोर्टी फोर, चौवालीस आया। अब दो का भाग बारह में देंगे, छः बार गया, और छः को सोलह को छः से गुणा करेंगे तो कितना आया, छत्तीस लगा तीन, छः कम छः तीन नौ, नाइन्टी सिक्स आया, ठीक है। तो अब इन तीनों को जोड़ लेंगे आपस में। कैसे जोड़ेंगे, लिख के भी जोड़ सकते हैं, एक सौ पाँच, चौवालीस और नाइन्टी सिक्स, चार पाँच नौ, नौ और छः पंद्रह, पाँच हासिल लगा एक, चार एक पाँच, नौ पाँच चौदह जगह हासिल लगा एक, एक और दो, दो सौ पैंतालीस आया। तो दो सौ पैंतालीस अपॉन ट्वेल्व। अब इस ट्वेल्व का, अब हम बारह का भाग दो सौ पैंतालीस में दे देंगे, तो बारह का पहाड़ा बोले बारह दूनी चौबीस, चौबीस में से चौबीस गया शून्य, पाँच को यहाँ उतारेंगे, बारह का भाग पाँच में नहीं जाता इसलिए यहाँ शून्य लग जाएगी। और इसके बाद भिन्नों में अगर इस उत्तर को लेना है अपन को, मिश्रित भिन्न में, तो फिर बीस सही पाँच बटा बारह, तो ये है जो उसका आंसर हो जाएगा, बीस से पाँच बटा बारह। अगर इसको पॉइंटों में लेना है तो फिर पॉइंट में भी हम निकाल सकते हैं। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, और अगर पसंद आया हो तो कमेंट करके अवश्य बताएं। धन्यवाद।